ट्रंप आपके दिमाग में कंसर्न के तौर पर कितने थे इस बजट को लिखते वक्त?
देखिए, वो एक रेलेवेंट फैक्टर है।
आप ये मानते हैं कि प्राइवेट इन्वेस्टमेंट बढ़ने की हालत नहीं है, वो एक कमजोरी है।
प्राइवेट सेक्टर को इस देश में खड़ा होना पड़ेगा, बैकबोन के रूप में खड़ा होना पड़ेगा, इसकी आवश्यकता है।
बड़े वालों के लिए आपने इसलिए छोड़ दिया कि छोटे वालों को अभी तुरंत नाराजगी है डिमोनेटाइजेशन की, तो उनको थोड़ा सा रिलीफ देना जरूरी है। आपने इसको खुद भी अंडरलाइन किया है
सरकार को छोटों की चिंता ज्यादा करनी चाहिए। इस देश के बड़े वाले बहुत चतुर हैं।
कि आपका जो हाउसिंग का जो पूरा प्लान है और जो इंफ्रास्ट्रक्चर का है वो एक साल में इस लेवल तक एग्जीक्यूट हो पाएगा कि जॉब क्रिएट हो।
मुझे लगता है कि एग्जीक्यूशन एक आरोप नहीं लग सकता।
क्या मैं ये अटकल लगा सकता हूं कि यूनिवर्सल बेसिक इनकम स्कीम आप 2018 में सब्सिडी के पैसे का बेहतर इस्तेमाल करने के इरादे से इंट्रोड्यूस करेंगे?
देखिए, मैंने ऐसा नहीं कहा क्योंकि मुझे अभी पॉलिटिक्स क्या दिशा लेती है और पॉलिटिकल चर्चा और उस पर ओपिनियन मेकिंग क्या दिशा लेती है, ये तो राजनीतिक कंसेंसस बनेगा।